Hello seekers, my name is Puneet Sharma. I am a medical astrologer, vastu consultant और अ हीलर। आज हम बात करेंगे Ketu के गोचर के बारे में। Rahu और Ketu ऐसे प्लैनेट्स जो 18 साल के बाद में उसी पोजीशन के ऊपर आएँगे जहाँ से उन्हें अपनी जर्नी को दोबारा से बिगिन करना है, यानी कि काल पुरुष के पहले और सातवें घर में ये गोचर होने जा रहा है, इसलिए ये गोचर अपने आप में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। Ketu जैसे कि Rahu अटैचमेंट का प्लेनेट है, वैसे ही Ketu को अगर हम वन वर्ड में डिफाइन करने की कोशिश करेंगे तो Ketu डिटैचमेंट का प्लेनेट है। और अगर हम Ketu के गोचर की बात करते हैं तो ये Ketu का गोचर जो है ये 12 अप्रैल को होने जा रहा है और ये तुला राशि में होगा, क्योंकि Rahu और Ketu दो ऐसे ग्रह हैं जो वक्र चलते हैं, यानी कि उल्टा चलते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि इसका प्रभाव क्या रहेगा, किस तरह की चीज़ें जो हैं वो हमारे जीवन के अंदर घटित होंगी और किस तरह के उपाय जो हैं हम लोगों को करने से हमें इस पर्टिकुलर गोचर के अंदर बेस्ट ऑप्टिमम बेनिफिट्स लेने का तरीका जो है वो दिखेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि Rahu और Ketu के इस महत्वपूर्ण गोचर में Ketu की जो भूमिका है तुला राशि के अंदर वो कैसी रहेगी। तुला राशि मार्केट प्लेस की राशि है, तुला राशि पार्टनरशिप की राशि है। तुला राशि अगर हम बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा बैलेंसिंग की ज़रूरत तुला राशि में इसलिए भी रहती है क्योंकि ये हमारी डे टू डे इंटरेक्शंस होते हैं जिसमें हम पब्लिक अपीयरेंस के साथ में लोगों के साथ अपने संबंधों को बनाते हैं। तो रिलेशनशिप्स यानी कि वो लोग जिनके रिलेशनशिप ऑलरेडी बहुत सेंसिटिव चल रहे हैं और अभी तक उनके जिनके तलाक तक की जो फाइल्स हैं कोर्ट में लगी हुई हैं उनको अब डिसीजंस मिल जाएँगे, क्योंकि ये जो 18 मंथ्स का टाइम रहेगा 12 अप्रैल से लेके 2022 से लेके उसके बाद के समय में जो भी चीज़ें अटकी हुई थी, रुकी हुई थी, जिनके अंदर कोई भी किसी भी तरह की कोई पॉजिटिविटी नहीं थी, उन रिलेशनशिप के सड़े गले रिलेशनशिप्स के ब्रेकअप का टाइम अब आसानी से हो जाएगा और आप अपने जीवन के अंदर एक फ्रीडम महसूस करेंगे। दूसरी चीज़, न्यू पार्टनरशिप्स बन सकते हैं और पुरानी पार्टनरशिप्स डिसॉल्व हो सकती हैं। कई ऐसे फैसले जिनमें कि किसी ना किसी वजह से हम अटके हुए थे, उनके डिसीजन मेकिंग का ये समय रहेगा। Ketu क्योंकि मार्केट प्लेस की राशि में आएगा तो हो सकता है कि मार्केट के अंदर भी नए बदलाव आए, हर कोई नए विजन के साथ और खुले मन से कुछ ऐसा करे जो सबके लिए फ़ायदेमंद हो।
चंद्रमा पृथ्वी के चक्कर लगाता है और पृथ्वी सूर्य के, इनके इंटरसेक्शन पॉइंट से ही Rahu के नॉर्थ एंड साउथ नोड्स बनते हैं। Rahu और Ketu के एक्सिस के चेंज होने से हम लोगों का फोकस, हम लोगों की कर्मस्थली, हम लोगों का जीवन किस डायरेक्शन में निर्धारित करेगा, हमारी सफलता का आयाम ये तय करता है। तो इस बार का Rahu Aries में होने से हम लोगों के अंदर अपने आप के ऊपर सोचने की बारी है, यानी कि अपनी सेल्फ ग्रूमिंग, अपने बारे में किस तरह से हमें अब अपने आने वाले 18-20 सालों की प्लानिंग करनी है, ये सब फोकस जो है हम लोगों का अब क्लैरिटी दिखाएगा। और Ketu उन सड़े गले रिश्तों को कट करने के लिए वर्क करेगा जिनके साथ हमने सेल्फलेसली अभी तक सिर्फ कर्म करके कुछ दिया ही है, लेकिन अब वो बारी है कि हम अपने बारे में सोचेंगे। Ketu उन सब चीज़ों को लेट गो करने का एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे अब हम थक चुके हैं, जहाँ पे आगे चलने की अब हमें हिम्मत नहीं बची है। Ketu की अच्छाइयाँ ये हैं कि वो हमें एक पाथ देता है डिटैचमेंट का, लेकिन साथ में ये भी बताता है कि आपकी कर्मस्थली में अब उन चीज़ों का कोई स्थान नहीं है जिन्होंने आपको सिर्फ पेन दिया है। तो टॉक्सिक रिलेशनशिप से निकलने का इससे बेहतर समय कोई नहीं होगा। Ketu की एनर्जीज को अपने जीवन के अंदर एक्टिवेट करने के लिए आप खुशियाँ बांटिए। खुशियाँ बांटना Ketu का की स्ट्रेंथ को बढ़ाता है और Ketu की स्ट्रेंथ बढ़ने से आपके बर्थ चार्ट में Ketu जहाँ पे भी है उस पर्टिकुलर एरिया में libra में Ketu का गोचर जो होगा उसका जो प्रभाव आएगा वो ये आएगा कि उस पर्टिकुलर एरिया में आपके रिलेशनशिप, जिस भी घर में आपका Ketu प्लेस्ड है, मान लीजिए नाइन्थ हाउस में आपका Ketu है, तो आपके सीनियर्स से, आपके गुरुओं से, आपके बड़े लोगों से आपके रिलेशनशिप में एक प्रैक्टिकलिटी और एक मिठास आएगी, एक वो चीज़ जिसको आप अंडरस्टैंड करेंगे और आगे बढ़ेंगे। Rahu और Ketu अपना 18 इयर्स में एक पूरा साइकिल कंप्लीट कर लेते हैं और एक राशि के अंदर Rahu और Ketu का एक्सिस जो है ये कम से कम 15 महीने का होता है। इस बार 12 अप्रैल 2022 से लेके 31 अक्टूबर 2023 तक Rahu और Ketu Aries और libra में होने के कारण हम लोगों के रिलेशनशिप्स को देखने का जो पर्सपेक्टिव है उसमें बदलाव को लेके आने के लिए फोकस में और उसको लेके आने के बारे में ही लोगों के दिमाग में छाए रहेंगे। अब लोग ये बोलेंगे कि हमने सेल्फलेसली इस रिश्ते को नर्चर करने के लिए क्या-क्या नहीं किया और बदले में हमें क्या मिला, और वो अब अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट और सेल्फ ग्रूमिंग के ऊपर ज़्यादा सोचेंगे। तो कहीं ना कहीं ये एक पॉजिटिव साइन है कि हर एक इंसान का जो फोकस होगा और जो उसकी कर्मस्थली होगी वो अपने ऊपर होगी। अपने आप को आगे लेके आने के लिए जब कोई भी निरंतर प्रयत्न करता है तो समाज तो हर एक इंसान के एक एक बूंद और एक एक व्यक्ति से जुड़ के ही तो बनता है। और जब समाज का हर व्यक्ति जागरूक होके अपने बारे में कार्य करना सीख जाएगा और बैलेंस करना सीख जाएगा, उन टॉक्सिक रिलेशनशिप से निकलना सीख जाएगा, तो नेचुरली समाज में भी कुछ ना कुछ ग्रोथ तो होगी ही। तो कहीं ना कहीं ये जो गोचर है ये ग्रोथ की एक्सपेक्टेशंस को बढ़ाएगा। Aries जो है कालपुरुष का पहला साइन है और ये छोटे बेबी की तरह होता है जिसको सब चीज़ पहले अपने लिए चाहिए। तो इट डिफाइंस आई और मी। तो हम अगर अपनी ग्रूमिंग पे कार्य करते हैं, अपने आप को बढ़ाने के लिए कार्य करते हैं, तो इसमें बुरा भी क्या है। हम बात करते हैं कुछ एक साइंस के बारे में जिनके एक्सिस किस तरह से बनेंगे। Aries लगन वालों का एक्सिस जो होगा Rahu का लगन में और सेवंथ हाउस में Ketu होगा। तो मतलब अपने पार्टनरशिप्स को बैलेंस करना सीखिए, कहीं इतना भी तोड़ के मत चलिए, इतना भी डिटैच होके मत चलिए कि अपने ऊपर आप इतना समय देने लग पड़े कि अपने रिश्ते अपने आप अपने हाथ से आप बिखेर दें। तो हमें बैलेंसिंग के ऊपर वर्क करना है और अपने Ketu को मजबूत करने के लिए आपको अपने घर के अंदर जो साउथ वेस्ट की दिशा है वहाँ पे अपने फैमिली फोटोग्राफ्स को डेकोरेट करके लगाना है और कोशिश कीजिए कि इन फोटोग्राफ्स को गोल्डन फ्रेम में लगाएं। अब हम बात करेंगे टॉरस साइन की। इनके बारहवें घर में Rahu और छठे घर में Ketu होगा। तो हो सकता है इन, इनका मन करे कि अपने घर में एक पेट को लेके आ जाएं, और जब ये पेट को अपने घर में लेके आएंगे तो इनका जो बैलेंसिंग होगी वो अपने घर के अंदर की जो बीमारी है, डेट्स हैं, उन चीज़ों से ये बाहर आएंगे। और Ketu इनको जो केयरलेसनेस दे रहा था इतने दिनों से कि ये कुछ भी कार्य जो करना चाह रहे थे, जो हीलिंग अपने घर के लोगों के लिए करना चाह रहे थे, क्योंकि ये एक सेल्फ हीलिंग का टाइम है और इनके जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो इस टाइम पे इतनी ज़्यादा बढ़ जाएंगी कि हो सकता है कि मनी और फाइनेंस का क्रंच जो है कहीं ना कहीं ने मेंटली अनरेस्ट में लेके चले जाए। तो इनका फोर्थ हाउस और एट्थ हाउस की हीलिंग का ये टाइम है, इनहेरिटेंस के मैटर्स को सॉर्ट आउट करने का ये समय रहेगा। आप लोगों के लिए सबसे बढ़िया रेमेडी है कि आप नॉर्थ के डायरेक्शन को थोड़ा सा क्लियर अप करके रखा करें और नॉर्थ में कुबेर की स्थापना करें। अब हम बात करेंगे कि ये जो गोचर है मिथुन राशि वालों के ग्यारहवें घर में होने जा रहा है, तो Rahu जो है ग्यारहवां घर ये बताता है कि आप जो भी ग्रुप एक्टिविटीज़ करेंगे उनमें आपको सक्सेस मिलेगी, उसमें आपका नाम बढ़ेगा। लेकिन पांचवें घर का Ketu कहीं ना कहीं ये भी बताता है कि आपके अगर कोई संतान है, अगर आप शादीशुदा हैं और आपके बच्चे हैं, तो आप बच्चों को सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा पब्लिसाइज ना करें, यानी कि उनके पिक्चर सोशल मीडिया पे उनकी परफॉर्मेंसेस के, रिजल्ट्स के और उनके जो भी अचीवमेंट्स हैं उनके पिक्चर कम ही शेयर करें, नहीं तो उन्हें नज़र दोष लग सकता है। और बच्चों के रूम में मोर पंख डेकोरेट करेंगे तो Ketu का ये गोचर आपके लिए भी शुभ साबित होगा। अगर आपके, आपका libra का साइन जो है, जैसे कि कर्क राशि की अगर हम बात करते हैं तो उनका जो libra का साइन है वो फोर्थ हाउस में आता है। फोर्थ हाउस में Ketu का बैठना ये बताएगा कि आपके घर के अंदर कुछ ना कुछ रेनोवेशंस होंगे, कुछ बदलाव होंगे, या हो सकता है आप नया घर पुराने घर को छोड़ के नए घर में शिफ्ट हो जाएं। और Rahu का टेंथ हाउस में जब प्लेसमेंट होता है तो हम अपने कर्म स्थली के अंदर बहुत सारे विस्तार करते हैं, बहुत सारे एक्सपेंशंस करते हैं। अब हम बात करते हैं सिंह लगन में libra का साइन थर्ड हाउस में आएगा। Ketu थर्ड हाउस में होने की वजह से आपके भाई बहनों के साथ में किए हुए हर कार्य का आप अवलोकन करेंगे और उस समय में आप ये सोचेंगे कि आज तक आपने तो अपनी तरफ से हर बेस्ट एफर्ट करके उन लोगों के रिलेशनशिप को सुधारने में उनकी मदद की है, तो उन्होंने बदले में आपके लिए क्या किया। लेकिन आप बैलेंस आउट कीजिए, बहुत ज़्यादा हाइपर होने की ज़रूरत नहीं है। जिस भी तरह से चलता है मदद कीजिए। तकनीकी तौर पे अगर देखें तो ये नेबरहुड का भी घर है और कम्युनिकेशन का भी, तो आपकी जो नेबरहुड है वहाँ पे आप ज़्यादा समय ऐसा पाएंगे कि लोगों के रिश्तों को सुलझाने के केसेस आपके पास आ रहे हैं और आप उन्हें सलाह मशवरा दे के अपना समय बिता रहे हैं। लेकिन हो सकता है इसकी वजह से आपको कोई एलिगेशन भी झेलनी पड़ जाए, तो आप इन सब चीज़ों से दूर रहिए। Ketu के लिए आप इतना कर सकते हैं कि थर्ड हाउस में जब भी Ketu होता है तो खूब सारी खुशियां बांटिए, दान दीजिए, यानी कि लोगों की हेल्प कीजिए, लेकिन उस हद तक जिससे कि आपकी अपनी ज़िंदगी के अंदर आपके जो एफर्ट्स हैं, आपकी जो स्किल है, उसके लिए आप टाइम निकाल पाएँ, ताकि आपकी तरक्की आपके रास्ते अवरोध में ना चले जाएं। नाइन्थ हाउस में Rahu होने से गुरुओं की विशेष कृपा रहती है। आप अपने को अपग्रेड करने के लिए कोर्सेज करेंगे जो आपको लाभान्वित करेंगे।
अब हम बात करेंगे तुला की। तो तुला लगन जो है इसमें Ketu का गोचर होगा, तो इसके ऑपोजिट इनकी जो पब्लिक इंटरेक्शन और पब्लिक डीलिंग्स का साइन आएगा। वहाँ पे रिलेशनशिप हाउस में Rahu होने से नए सिरे से कुछ एक न्यू कमिटमेंट्स के साथ में आपकी पार्टनरशिप्स बनेंगी और ये पार्टनरशिप्स, ये एक्सपेंशंस आपको प्रॉफिटेबिलिटी भी देंगे आने वाले समय में, क्योंकि आप इसमें out of the box thinking के साथ कार्य करेंगे, आप अपनी बाउंड्रीज को तोड़ के काम करेंगे। Ketu का लगन में जब भी ट्रांजिट होता है उससे एक महीना पहले से ही आपके बोन फ्रैक्चर की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं और इन संभावनाओं को एक्टिवेट होने से बचाने के लिए आपको श्री गणेश जी के मंदिर में विजिट करना चाहिए एवरी थर्सडे और गणेशा को प्रसाद जरूर चढ़ाएं। ऑड नंबर होना चाहिए, ऑड नंबर Ketu का नंबर होता है। आप एक लड्डू, तीन लड्डू, पाँच या सात इस तरह से उन्हें भोग लगाएं। इससे आपके स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें कम से कम हो जाएंगी। अब हम बात करते हैं वृश्चिक की। तो वृश्चिक के सातवें घर में Ketu का जो संचार रहेगा तो कहीं ना कहीं आपके विचार जो होंगे, आपका जो दिमाग होगा वो इन्वेस्टमेंट्स को करने से संकोच करेगा, इन्वेस्टमेंट करने से डरेंगे। तो आपको इस समय में किए हुए जितने भी इन्वेस्टमेंट्स होंगे, हो सकता है कि वो लॉन्ग रन में फ़ायदेमंद हो, लेकिन बैलेंस आउट कीजिए चीज़ों को। बहुत ज़्यादा रैश तरीके से बिना सोचे समझे डिसीजंस लेके इन्वेस्टमेंट्स ना करें। बारहवें घर में जब भी Ketu होता है तो आश्रम में दान करना, डोनेट करना और आश्रम में जाके या धर्म स्थलों में जाके या हॉस्पिटल्स में जाके लोगों की मदद करना, ये बहुत बड़ी एक रेमेडी होती है। और वृश्चिक लगन वालों के लिए एक और चीज़ जो बहुत ज़्यादा ध्यान देने की है, उनके छठे घर में क्योंकि Ketu का संचार होगा तो आप ये देखेंगे कि पेट लवर्स जितने भी हैं वो अपने घर में अगर इस समय में डॉग लेके आएंगे तो उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा उनके सर्विस में, यानी कि नौकरी से जुड़ी हुई समस्याएं उनकी सुलझेंगी। डेट लोन्स जो अगर उनके रीपे करने को पड़े हुए हैं वो उनको रीपे कर पाएंगे। बात करते हैं धनु की। तो धनु के लिए अगर हम Ketu के गोचर की बात करें तो उनके ग्यारहवें घर में पड़ेगा। तो ग्यारहवां घर क्योंकि ग्रुप एक्टिविटीज़ का है, तो हो सकता है धनु लगन वाले इस समय में संकोच करेंगे कि हमको ग्रुप एक्टिविटीज़ नहीं करनी है, उनसे वो डिटैच हो जाएंगे। उनको लगेगा कि आज तक उन्होंने इतने सारे लोगों के साथ जुड़ के जो भी कार्य किए थे उनके बदले में उन्हें कुछ नहीं मिला है, तो ये चीज़ उनमें एक निराशा उत्पन्न कर सकती है। पांचवें घर का Rahu उन्हें पास्ट लाइफ के जो पुण्य होते हैं उनकी वजह से पढ़ाई लिखाई और किसी स्किल में कार्य करने के लिए मोटिवेट करते हुए दिखाई देंगे। तो इसके बाद में अब हम, अगर हम मकर लगन की बात करते हैं तो मकर लगन वालों का Ketu जो होगा वो होगा इनके टेंथ हाउस में। तो टेंथ हाउस में जब भी Ketu का भ्रमण होता है गोचर के अंदर तो आप ये देखेंगे कि नौकरी के अंदर एक ब्रेक आ जाता है, कारोबार से जुड़ी हुई समस्याएँ इस समय में बहुत ज़्यादा प्रबल हो जाती हैं। तो इन लोगों को, क्योंकि Ketu जो है ये कहीं ना कहीं एक डिसकंटिन्यू करता है, जो भी आपकी एक लगातार चलती हुई चीज़ें हैं उनके अंदर एक ब्रेक को लेके आता है। तो इस समय में भगवान गणेश जी की आराधना। कुंभ लगन नाइन्थ हाउस में Ketu, यानी कि इस समय में आपको हेल्प करनी है ऑर्फनेज में पढ़ने वाले बच्चों की। ऑर्फनेज अनाथ आश्रम में पल रहे बच्चों को जितना ज़्यादा आप डोनेट करेंगे उतना ही ज़्यादा आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर देगा। खुशियाँ बांटिए, खुशियाँ बढ़ेंगी, खुशियाँ मिलेंगी। और नाइन्थ हाउस में जब भी Ketu भ्रमण करता है तो समझ लीजिए कि आपका Rahu जो है वो स्वयं ही थर्ड हाउस में गोचर कर रहा होगा और थर्ड हाउस न्यू एक्सपेंशंस आपके लाइफ में लाएगा, आपके एफर्ट्स नए नवीनीकरण से कुछ नया सृजन करने की ओर होंगे। आप यहाँ पे बाउंड्रीज को तोड़ के अपने एफर्ट्स डालेंगे और यही आपकी सफलता का कारण भी बनेंगे। यानी कि इस समय में मीडिया में आप लाइमलाइट में रहेंगे, हो सकता है आपको बहुत सारे अवार्ड्स भी मिलें। मीन लगन, मीन लगन के लिए अगर हम Ketu की प्लेसमेंट को चेक करते हैं तो उनके अष्टम स्थान पे Ketu होने से ओकल्ट में जुड़े हुए लोगों को बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा, उनके रिसर्च वर्क में उन्हें फ़ायदा होगा। और अगर इनहेरिटेंस से जुड़े हुए कुछ समस्याएँ लंबे समय से चलती जा रही हैं तो हो सकता है उनको भी वो डिटैच होके छोड़ दें और इस समय में किए हुए निर्णय, यानी कि आपकी जो डिसीजन मेकिंग होगी वो आपको इसलिए भी फ़ायदेमंद प्रूव हो जाएगी क्योंकि सेकंड हाउस में Rahu होगा। Rahu Aries में होने से और सेकंड हाउस में होने से आपकी वाणी जो है वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट रहेगी, ऑथेंटिक बातें आप करेंगे, स्पीच में आपके एक एग्रेशन होगा और वो वजह भी रहेगी कि आप अपने इनहेरिटेंस से जुड़े हुए मसलों को सॉर्ट आउट करके दरकिनार करने की कैपेबिलिटी इस समय में अपने अंदर विकसित होती हुई देखेंगे। इस तरह से मीन लगन वालों को भी Ketu क्योंकि अष्टम स्थान में है तो थोड़ा सा सडन जो चीज़ें होती हैं, जैसे कि सडन सर्जरीज हैं, सडन दुर्घटनाएँ हैं और अचानक आए हुए दुख दर्द हैं, इनको देखना पड़ सकता है। लेकिन इन सब से निजात के लिए Ketu का उपाय जो है आप सबको लाभ देगा। Ketu का जनरलाइज्ड एक रेमेडी होती है कि आप मदद कीजिए, मदद चाहे आप ऑनलाइन कीजिए, और Ketu में जितने भी हैंडीकैप लोग होते हैं या जो लोग जिनकी कैपेबिलिटीज़ खुद से एक्शन लेने की नहीं होती हैं, उनकी मदद करना सबसे बड़ी रेमेडी होती है। और जितना ज़्यादा हम उन लोगों की हेल्प करके उनको सुकून दे पाएंगे, उतना ही ज़्यादा हमें Ketu से जुड़े हुए मसले, अगर हमें फ़ायदा देना होगा तो फ़ायदा देंगे, नुकसान से हमें बचा लेंगे। और Ketu जो है ये स्पिरिचुअलिटी का भी है, और इसकी जो, जो फूड है that is a contentment of soul. तो सोल का फूड क्या होता है? सोल का फूड होता है कि उसको उन सब विषयों में तसल्ली मिले जिसे वो पसंद करते हैं। तो अपनी पसंद की चीज़ें कीजिए, अपनी पसंद की एक्टिविटीज़ कीजिए। अगर आपको प्लांटेशन का शौक़ है गार्डनिंग कीजिए, अगर आपको गाना गाने का शौक़ है तो गाना गाइए। इस तरह से आप अपनी स्किल के साथ जुड़ के Ketu को बहुत अच्छा कर सकते हैं। और ये समय काल पुरुष में दोबारा से 18 इयर्स के बाद में न्यू बिगनिंग्स का है। जो भी नया करेंगे वो आने वाले 18-20 सालों तक आपकी लाइफ का फोकस एरिया रहेगा। इसलिए इसके महत्व को समझते हुए इस गोचर को सीरियसली लें और इसे लाइट लेके इस सुनहरी अवसर को आप अपने हाथ से जाने ना दें। God bless you all.